हे गाइस वेलिडेशन करने वाले मुझे बहुत सारे लोगों की रिक्वेस्ट आ रही थी कि आप वैलिडेशन करो साइन अप पेज और लॉगिन पेज का वैलिडेशन कर दो एंड यह बहुत इंपोर्टन टॉपिक है इंटर्यू में भी कभी-कभी प्रेक्टिकल के अंदर क आप वैलिडेशन कर देना टेक्स फिल की वैलिडेशन कर देना तो यहां पर मैंने क्या किया है कि साइन अप पेज लॉगिन का अलग लग नहीं बनाया मैंने क्या कि यूजर नेम है पासवर्ड है कंफर्म पासवर्ड इमेल एन फोन यह जो में जो है वो सभी मैंने यहां पर ले लिया और उसका मैंने validation यहां पर किया है ठीक है तो यह आपको बहुत help करेगा और बहुत मज़ा भी आ जाएगा देखो यहां पर मैंने क्या किया कि आप कुछ भी किये भीना कुछ भी blank रखके आप बटन के उपर क्लिक करोगे तो यह देखो यहां पर कूल एक मस्त image है वो शो रही है और उसके उपर आप क्लिक करोगे तो this field cannot be blank सभी के अंदर यह error यहां पर शो होगी और यहां पर लिखना है username तो यहां पर मैं लिख देता हूँ मेरा नाम अभी आप बटन के उपर क्लिक करना तो देखो error चली गए ठीक है and then password password के लिए मैं लि password तो अब भी दिखना limit 6 हो गई उसके बाद confirm password तो यहां पर मैं लिख देता हूँ ऐसे ठीक है तो वह लिखके मूलेगा कि confirm password didn't match कि password उपर का match नहीं करा तो अभी इसको match कल देते हैं 3 4 1 2 अभी यहां से भी error चली गए ठीक है अगर match नहीं होगा तो वह error देदेगा और यहां पर अगर मैंने 4 character ले लिए तो अभी error होगी कि 6 से 20 में ही चाहिए ठीक है तो यह मैंने validation यहां पर किया होगा है अगर एड़ इमेल के लिए अगर मैं ऐसे लग दिऊंगा और ऐसे .com कर दूंगा तो भी वह error दिखी the enter valid email तो आप ट्राइक कर लेना कुछ भी डालके ठीक है मैंने उसका format set कि होगा है कि तीन नमबर उसके बाद डैश उसके बाद तीन नमबर फिर डैश एंड फोर नमबर तो यहां पर पहले कर देता है डैश डैश अभी क्लिक करोगे direct navigate दूसरे page के उपर आप navigate हो गए यहां पे एकदम cool animation वाला मैंने यहां पे means button जैसा error ठीक है तो यह मैंने किया है और यहां पर मैंने third party का यूज किया है text fill validator ठीक है यह याद रखना text fill validator का मैंने यहां पे यूज किया है उसकी class file से मैं यह validation कर रहा हूँ ठीक है तो इसको close करते है और start करते है ठीक है create new xcore project अच्छे से ध्यान देना ठीक है यह बहुत important topic है और net पे भी अच्छे से validation का objective c में tutorial बहुत कम है और swift में ज्यादा है तो यह ध्यान से देखना ठीक है उसका नाम दे जता हूँ validation in obj next and create okay तो अभी क्या करते है सबसे पहले इसको पहले तो 7 में कर दीता हूँ ठीक है उसके बाद यह जो text validation के जो files है यह पहले तो import कर देते हैं हमारे project के अंदर इसको मैं यह आपे डाल दीता हूँ and copy item if needed and then finish and यह जो दो images है उसको assets के अंदर डाल दीता हूँ हो गया error नाम है और यहां पे दो images है ठीक है और यह जो files and यह जो images है मों आपको description में लिंक दी दूँगा वहां से आप download कर देना ठीक है पर याद रखना हम text field validator का यहां पर use कर रहे तो वो third party का हम यहां पर use कर रहे अभी क्या करते में इंडर स्टोरीपोंट में जाके text ले लेते हैं यहां पर टेक्स फिल्ड ले लेता है तो यहां पर यह यूजर्यनिम के लिए का कॉपी पेस्ट पेस्ट पाच टेक्स फिल्ड होगी ठीक है और यहां पर आप जब नेट पर लिखना अभी मेरा नेट बंद है आप नेट पर लिखोगे टेक्स फिल्ड वैलिडिटर तो वह गिटब में लिंक होगी वहां पर जाओगे ना तो उसके मैं ऐसे ले लेता हूं ठीक है यह सभी टेक्स फिल्ड को मैं व्यू के अंदर डाल दीता हूं अभी यह सभी को मैं सेट कर देता हूं यह मेरी पाचो के पाचो टेक्स फिल्ड को ऐसे सट कर देते हैं वियू के अंदर यह सभी होनी चाहिए ठीक है यह याद रखना तो पहले आप व्यूवी text field ले लिया है उसको थोड़ा बढ़ा कर देते हैं और इसको थोड़ा मैं नीचे कर देता हूँ ओके अब एक बटन ले लेते हैं इसको यहाँ पे रख देते हैं submit के लिए center में ओके यह जो है उतका placeholder है username यह है password यह है confirm password के लिए यह email और यह जो है वो है phone number के लिए ठीक है इतना हो गया अभी क्या करना है यह जो text field validator जो है उसकी class file submit text field को assign करना है तो यह username को select करते हैं third option में जाके यहाँ पे class file है your text field assign कर दिया then enter उसके बाद सभी को text field validator सबको मैं एक साथ select कर देता हूँ class file सबको assign कर देना सभी text field को ठीक है इतना हो गया अभी क्या करना है मैंने super उतो ले लिया उसके अंदर सभी text field और सब मैंने वो ले लिया और एक हमारे यह वी तो है यह view उसके उपर यह super main view ठीक है अभी सबसे पहले क्या करना होगा राइक क्लिक करना text field के उपर जाके और यह पर जो को present वी लिखा हुआ है उसके उपर क्लिक करके हमारे जो main view है वहाँ पर दे देना present in view ठीक है अभी एक बात याद रखना अब आपने 10 text field लिए हो ना तो भी कोई tension नहीं पर जो पहली text field है उसको present view कहाँ पर देना है हमारे पहले view के अंदर बाकि सभी text field को यह उसके अंदर जो view है वहाँ पर देना है जैसे कि यह मैं दे रहा हूँ अभी present view इसको देना है ठीक है सिर्फ user name को ही उपर देना है बाकि सबको नी नीचे की वू के अंदर अगर यह नहीं दोगे ना तो यह वर्क नहीं करेगा तो यह याच से दे देना ठीक है present view दे देना जो भी text field है उसको हो गया अभी क्या करना है कि बटन के क्लिक के उपर navigation होके दूसरे पेज में जाएगा तो उसके लिए एक और view control ले लेते हैं ठीक है और यहाँ पर एक label ले लेते है इस label को मैं थोड़ा बढ़ा कर देता हूं एंड center में कर देते इसको और यहाँ पर मैं नाम देता हूं वैलकम और फॉन्ट साइज ओके एंड इसको मैं center में यहाँ पर कर देता हूं उसके बाद navigation control लेना होगा तो यहाँ पर क्लिक करके एडिटर में जाके एंड इन में जाके navigation controller क्योंकि हम navigation करें के इसके लिए अभी क्या करना है यह जो हमने व्यू लिया व्यू कंट्रोल लिया उसकी फाइल हमें असाइंड करना होगी तो उसके लिए फाइल ले लेते है न्यू फाइल कोकवा टच एंड सेकंड व्यू कंट्रोल नाम बित्ते और सबक्लाज व्यू कंट्रोल होना चाहिए एड अबजेक्टिव सी नेक्स्ट क्रियेट अभी जाते हैं में डॉर स्टोरीबोर के अंदर एंड यह जो फाइल है उसको यहां पर असाइंड कर देते ह सेकंड व्यू कंट्रोल एंड स्टोरीबोर आइडि मैं सेक दे रहा हूँ यह याद्से दे देना ठीक है नैविगेशन करने के लिले स्टोरीबोर आइड तो चाहिए तो यह मैंने सेक ले लिया है अभी जो भी काम था में इडों स्टोरीबोर का वो अभी खतम हो गया अभ बटन सब्मेट अभी देखो यह जो मेरा यूजर नहीं है ठीक है प्रेस कंट्रोल और ट्रैक देखो यहां पे टाइप हुआ Tax Fill Validator UI Tax Fill तो है और अभी देखो Class File हमने assign के इसलिए Tax Fill Validator आ गया अभी यहाँ पर मैं नाम लिखके ऐसा कर सकता हूँ Outlet बना सकता हूँ पर मैं आपको दूसरी मैठाड बचाने वाला हूँ कि हम दूसरी भी मैठाड़े कि हम Outlet कैसे बना सकते हैं तो अभी देखो मैं कैसे Outlet बनाऊंगा ViewControl.m में जाके सबसे पहले तो यहाँ पर मैं Import कर देता हूँ Tax Fill Validator को उसके बाद यहाँ पर ऐसे ब्रेकर करके यहाँ पर लिखना IB Outlet Tax Fill Validator के लिए और वो है मेरा फ़हला TXT User Name Then IB Outlet for कौनसा टाइप आउटलिट बना सकते है Tax Fill Validator यह है मेरा TXT Confirm Password के लिए Copy Paste और यह है Email और यह है Phone के लिए अभी देखना अभी जाते हैं में इंडर स्टोरी बड़ में यह भी एक मैथड है यह आपको आप यूज मत करना पर यूज करोगे तो अच्छा है क्योंकि मस्त मैथरी है यहाँ पर View Control को सेलेक करना और यहाँ पर Last Option में देखो जो भी हमने Outlet बनाई Outlet के सक्षन में देखना TXT Confirm Password TXT Email Password, Phone Number and User Name सभी यहाँ पर आ गई है ठीक है तो अभी क्या करना है यूजर नेम वाली जो है उसको सेलेक करके यहाँ पर दे दो Phone Number को Last में उसके बाद Password को Password में Then Email को Email में And Confirm Password को Comfort Password में तो यह Second Method है Outlet बना के लिए Drag and Drop करते रहते है या थोड़ा नया अभी सीख लो ठीक है? तो यह Second चीज है Outlet बनाने के लिए अभी View Control the Time में जाके अभी Coding Part चालू करते है तो एक बात याद रखना आप COC Plus में पता है Define करते थे Pi की Value है Define Pi 3.14 तो वैसे ही यहाँ पर मैं Define करने वाला हूँ आज तो यह मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है उसको मैं Copy कर देता हूँ And Paste कर देता हूँ यहाँ पर Interface के उपर यहाँ पर जो भी Value को Define करने है और वो यहाँ पर Define होगी And यह मैंने क्या Define किया है मैं वो भी आपको बता देता हूँ दिखो यह क्या है यहाँ पर मैं कुछ भी लिखूंगा जैसे कि मैंने लिखा QW तो मैं जो क्या Error आएगी Username Character Limit Should Be Come Between 3 10 3 से कम नहीं होनी चाहिए और 10 से ज्यादा नहीं होनी चाहिए 3 होगी तो चलेगी 3 से 10 के बीच में होनी चाहिए तो यहाँ पर देखो क्या है RIGX Username Limit 3 10 यह पेटर ने लिखने के लिए ठीक है एक पेटर मैं लिखते है वालिडेशन के लिए तो यहाँ पर मैं लिमिट दी हुए 3 से 10 तो देखो यहाँ पर 3 10 आगया ठीक है और यूजर नेम के टेक्स फिल के अंदर आप कौन से टेक्स लिख सकते है तो यहाँ पर देखो Capital A से Capital Z के अंदर जो भी आता है वो Small A से Small Z के अंदर जो भी आता है वो And 0 से 9 0 से 9 तक आप लिख सकते And यहाँ पर देखो फिर से लिमिट दी हुए 3 से 10 तो यह इसके लिए है ठीक है तो मैंने Practically में बता रहा हूँ तो आपको अच्छा समझ में आएगा उसके बाद यहाँ पर है Define किया है R.E.G.X. Email के लिए And email के लिए देखो पितना अच्छे से वो Define किया हुआ यहाँ पर यहाँ पर पहले है Capital A से Z तक Email.com ठीक है तो A से Z तक Small and Capital and 0 से 9 तक भी आ सकता है Gmail कभी-कभी खूद का बना होता है ठीक है Custom email होता है तो वह वहाँ पर भी हम Legit भी होते है ठीक है वो है उसके बाद प्लस करके है Dot. Dot के बाद तो आपको पता है यह के कॉम ही आएगा तो उसके अंदर तो Digit होगा नहीं तो देखो Capital A से Small A तक And Z तक के सभी डीजिट आने चाहिए यहाँ पर Yogesh Adderate Gmail Dot.com और कॉम होगा 2 से 4 डीजिट उससे ज्यादा तो वह होगा ही नहीं 4 से ज्यादा तो होगा नहीं Com तो तूसे 4 डीजिट यहाँ पर Length है Last में यह Bracket के अंदर जो लिखा होता है वो Length होती है जैसे देखो यहाँ पर अगर मैं कुछ भी ऐसा लिख देता हो And then button के उपर क्लिप करूँगा तो देखो Enter valid email And यह है Email address यहाँ पर And यहाँ पर Past में Email address हम Validation करेंगी यह ऐरर कैसे आएगी वो भी मैं नीचे कर दूँगा ठीक है उसके बाद है Password Limit Password Limit आपको पता ही है वो Show हो रहा था जैसे कि मैं यहाँ पर लेख दूँगा 1212 तो यहाँ पर देखो क्या होगा Password Character Limit Should be come between 620 ठीक है तो यह है Password Character की Limit यह 620 होना चाहिए ठीक है देखो यहाँ पर 620 Bracket के अंदर है आप Limit आप दिये सकते हो तो आप कोई भी यह समझ लेना तो आप कोई भी Text Bill के लिए आप अपलाई कर सकते हो अपने आपकी जो भी requirement होगी वैसे तो यहाँ आप 620 Limit है Password Limit उसके बाद है Password कौन सा होना चाहिए Password तो वो है Capital से Capital Z तक और Small से Small Z तक 0 से 9 कुछ भी हो सकता है मैं Numeric भी डाल सकता हो मैं मैं क्या बोलते है उसको ABCD वे भी डाल सकता हो मैं कुछ भी डाल सकता हो ठीक है तो देखो वहाँ पर आपको पता था कि वो कैसा format दे रहा था वो format आपको पता है ना कि form number must be in proper format तीन है तीन की limit उसके बाद dash उसके फिर से तीन की limit उसके बाद dash उसके बाद four की limit और वो तो निमेरी की होगा ठीक है तो यह पूरा आ गया ठीक है तो यह validation हम ऐसे कर सकते तो यह मैंने define के होगा है अभी उसको हम नीचे कैसे use करेंगे वो भी हम देखेंगे एकदम simple तरीके से देखेंगे ठीक है तो अभी क्या करना है इतना आप समझ गए ठीक है अभी हम सभी method को use करेंगे तो उसके लिए यहाँ पर self setup यहाँ पर एक method बढ़ा देते हैं void setup ठीक है अभी उसके अंदर हम लिख देंगे सबसे पहले हमारा txt username ठीक है उसके अंदर उसके अंदर हम लिखने एक्सपेक्टेड टाइप void तो ऐसे लिखते हैं ओके हाँ small में ही होगा ना sorry txt username ठीक है अभी username के लिए add regx ठीक है क्योंकि regx होगा ठीक है define हमने वो किया इसलिए तो अब भी सबसे पहले यहां पे हम लिखेंगे r-e-g-e-x user name limit and message and हमारी message जो है वो पता ही है limit तो कौन सी है 3 से 10 तो आपको message क्या लिखना है user name ch-a-r-c-t-e-r characters limit should become कितनी पी user के लिए 3 से 10 3 से 10 user name character limit should be become between 3 to 10 तो यह क्या है हमारा user name तो user name की limit हमने लिख दी तो वो error ऐसे show होगी यहां पे उसके बाद क्या करते है फिर से txt username add regx यहां पे होगा regx त्यान से लिखना username फिक है और यहां पे मैं जो method लिखने वालों वो हैगी कि only alpha numeric characters are allow ठीक है यह किसके लिए username के लिए username के लिए alpha numeric collector ही allow होगी उसके बाद अभी txt username हो गया उसकी दोनों method का हमने use कर दिया अभी लिखते है txt email के लिए samey add regx regx उसके बाद यहां पे देखो email आ गया तो यहां पे लिख देंगे enter valid email email के लिए जो भी यह वो यह जो भी error आएगी अगर यह फॉर्म में नहीं होगा तो directly enter a valid email ऐसे शो हो जाएगा अभी लिखते है txt password के लिए add regx ठीक है और यहां पे पहले तो limit दे देते है r e g e x password limit अभी limit के अंदर लिखते देते है password character limit should be become between यह लिखते देते है password c h e r e x characters limit should be from 6 to 20 हो गया उसके बाद txt password add regx r e g e x यह define ऐसे करना क्योंकि यह बहुत अच्छा है कि हम डीफाइन करके एकदम easily यह सब work कर रहे है टिक है txt r e g e x password और password के लिए जो हमने limit दे दिया उसके बाद यह लिखना है कि इसको copy काद पेस करते है यहां पर लिखते है password आ पासवर्ड क्यरेक्टर टीक है पासवर्ड मस्ट कंटेंट न्युमेरिक क्यरेक्टर अल्फा न्यूमेरिक क्यरेक्टर टीक है तो यहाँ पर TXT यह जो को यहाँ पर कमांड प्रेस करके आप जाओगे जम्ट टू डेफिनिशन यहाँ पर पास्वर्ड की करेक्टर है 6-20 वो तो हमने दे दिया लिमीट तो यहाँ पर सिफ निमेरिक जो भी है वो करेक्टर हम लेंगे वो यहाँ पर मैंने दे दिया एकदम सांध की से समझ के पहनना ठीक है उसके बाद TXT कंफर्म पास्वर्ड के लिए वो अभी लिख देते हैं और इसके लिए मैंने अच्छा सा बना है मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है कि add confirm validation 2 यह text validator h की सभी यह methods है ठीक है जो हम यहाँ पर यूज करें तो वो होगा TXT password उसको वो match करेगा ठीक है अगर वो match नहीं होगा तो क्या रहाने चाहिए कि confirm password is didn't match तो लिख देता है कि confirm password did not match ठीक है तो यह सभी methods है text field validator की जो हम यहाँ पर यूज कर रहे है और confirm password भी हो गया उसके बाद last में है username email password confirm okay THT phone और उसके लिए है add REGX REGEX phone number के लिए कहां पर यह phone ठीक है phone default यह जो है वो method ले जाते हैं यहाँ पर लिख देते हैं कि phone format is has उसके बाद फीर से है तीन बार उसके बार चार बार तो यहाँ पर मैंने सभी के लिए मैंने add कर दिया और void setup को यहाँ पर self कर दिया view reload के अंदर तो यह सभी method को मैंने यूज कर दिया है यह txt username के लिए दो method है email के लिए password के लिए और phone के लिए आयोप कि आपको समझ में आए गया होगा अगर यह थोड़ा आपको complicated लगए तो आप comment कर देंगा इसलिए मैं आप एकदम सांती से कर रहा हूँ कि आपको समझ में है कि मैंने कौन को से method क्यों यूज की है क्योंकि यहां पर यूजर निम की लिमिट 3-10 दिए तो लिमिट उसके बाद अगर alphanumeric ही अलो है तो वह ही अलो करेगा वह email के लिए enter email valid email आपको देना होगा उसके बाद पासवर्ड उसकी उसकी जो है लिमिट है वह and then password contain alphanumeric character and confirm password यह जो password के साथ वह compare करेगा ठीक है और confirm validation इसके साथ वह password के साथ compare करेगा and then confirm password did not match and then phone के लिए तो format दे देंगे ठीक है ऐसे error आ जाएगी तो यह हो गया अभी तो अभी क्या करना है कि यह button के click के उपर क्या होना चाहिए जिसकी हमने action बनाई ठीक है तो उसके लिए हमने action यहाँ बनाई है १िक है यह button के उपर click करने पर navigation की होना चाहिए and check भी करना होगा कि सब्य values ठीक है की नहीं है तो पहले लख दीते हैं यहाँ पर if ठीक है इफ लिख दिया और यहाँ पर लिखना है txt user name validate उसके पाद end फिर आएगा txt email validate and txt phone number validate उसके बाद फिर से and txt confirm password okay confirm password validate अगर सबका validation होगा अच्छा हमारा txt password validate अगर सबका validation होगा अच्छे से तो यह second view control के अंदर जाना चीए तो लिख देते हैं इंपोर्ट करना पर लेगा न अगरे तो second view controller हमारा यहाँ पर has import second view controller dot h यहाँ पर लिख देते हैं second view controller into sec is equals to self dot storyboard dot initiated view controller with identifier add threat sec उसके बाद self dot navigation controller push view controller sec animated true that's good इतना हो गया अभी और दो method है जो हम text field के लिए यूज करते हैं तो वो भी हम यहाँ पर कर देते हैं आपके तो यह ड़न तो यहां पर यह जो हो आप रेकर में दो ब्रेकर कहा गया तो यहां पर लिखना है एक टेक्स्ट फिल्ड अपके मैथड लिखने के लिए हैं स्विप्ट थोड़ा कर रहा हूं और इसलिए थोड़ा भूल जाता हूं आपके टेक्स्ट फिल्ड शूड रिटर्न मैथड है वह आपके कहां से आएगी बुलियन उसके बाद टेक्स्ट एक मिनिट एक मिनिट यहां वहने डेलीगेटी ने दिया ना यार्ण यूवा टेक्स्ट फिल्ड फिल्ड ए डेलिगेट शॉर्य थोड़ा भूल गया मैं अभी तोके यहां पर अभी लिखें टेक्सट फिल शूट रिटर वो मैथड यह गई आदधार मैथड क्यूं नहीं आ रहे हैं तो यह मैथड क्या करती है कि जब हमारा टेक्सट फिल जब रिटरन करेगा जब हम उसके उपर जब अॲग करेंगे तो तब क्या होना चाहिए तो तब क्या होना चाहिए कि जो हमारी text field होगी ठीक है वो resign first responder गेरा तब क्या होगा कि keyboard show हो जाएगा pop up होके आजाएगा देखो यहाँ पर अगर मैं clip करूँगा तो keyboard यह से pop up होके आजाएगा ठीक है उसका meaning यह है यह boolean method है guys तो इसको return तो करना होगा तो यहाँ पर return कर देते है yes ठीक है तो यह मैंने कर दिया यहाँ पर तो resign first responder हो गया second view control navigation भी कर दिया अगर यह सब validation होगा तो then यहाँ पर सभी की limit भी दे दी okay तो सब complete हो गया इसको एक बार run करकर देखते है तो यह है यूजर नेम तो फ़र सब्मिट करते है okay this field cannot be blank this field cannot be blank तो यह work हो रहा है यहाँ पर लिखते है why you click hmm the name character limit should become between 3 to 20 okay यहाँ पर लिख देते है मेरा नाम ठीक है और password लिखते है 123 click करते है 6 to 20 फिर 123 then submit it's gone 123 123 123 123 submit करते है password cannot be match okay अच्छे से हो रहा है वो submit करते है चला गया यहाँ पर दिखते है 123 at the rate dot com submit करते है enter a valid email address यहाँ पर valid लिख देते है yogesh at the rate gmail dot com submit okay then phone number के लिए ऐसे लिखते है मैं submit करते है phone format is okay phone की format दे देते है उसके बाद submit करते है then welcome तो यह अच्छे से वहाँ हो रहा है गाईस और एक और चीज की text field validation यह रा यहाँ पर यह जो requirement थी कि यह required field है यह भी मैं कर देता हूँ यह मैंने क्या किया है मैं वो भी बहता देता हूँ मैंने सिफिक label लिया है ठीक है तो वो भी हम यहाँ पर कर देते है यह label को यहाँ पर रख देते है एक मिनित पहले मेरे को यह view की size को थोड़ी बढ़ानी होगी ठीक है उसके बाद label अच्छा से set हो जाएगा यहाँ पर यह label को मैं ऐसे कर दिता हूँ ठीक है और उसके बाद मैंने क्या किया यहाँ पर जाके star कर दिया enter कर दिया then color को rate कर दिया ठीक है उसके बाद run करते है जो भी required होगी वहाँ पर आप ऐसे कर देना क्योंकि यह भी rate है ना तो यह भी rate होगा तो थोड़ा अच्छा लगेगा इसलिए मैंने उसको rate कर दिया ठीक है यहाँ पर मैं एक rate कर देता हूँ आपको जो भी होगी जैसे भी फिल के आप required होगी आप required देना तो यहाँ पर guys मैंने validation यहाँ पर कर दिया है ठीक है अच्छे से आपको अच्छा लगा होगा यहाँ पर text field validator मैंने class लिया हूआ है यह जो है उसको present view देना है सिर्फ पहले को उसके बाद जो second है सभी को जिसके बाद के जो भी text field है उसको देना है यहाँ पर present view ठीक है सिर्फ पहली वाली text field को ही main view में देना है बाकि सबको नीचे देना है and make sure आपको class file सभी text field की देनी पड़ेगी text field validator यह बहुत ही important है यह सभी चीज़ है अगर super view नहीं दोगे तो यह run नहीं होगा यह error देदेगा कि आपके पास super view नहीं है तो super view देना view के अंदर ही सबको लेना ठीक है उसके पास second चीज़ यह जो है इसमें ज्यादा confuse मत होना मैं तो बोलता हूँ ऐसा ही लिख दो पर आपको समझ में आना चाहिए कि आपने लिखा क्या है मैंने यह limit दिये bracket के अंदर जो है वो limit है और ऐसे जो square bracket के अंदर है वो है कि आपको कौन-कौन से character allow करना है आप यहाँ पर Q कर देना और Z लिखना वो नहीं लिखे